हलो और वेलकम फ्रेंट्स आज की ये वीडियो C++ की है और C++ में क्या सेखने वाले आई आपको बताता हूँ यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर एक प्रोग्राम मैंने लिखा है इसको कुछ header files को मैंने इंक्लूड करा है यहाँ पर हैसिंक्लूड इंक्लूड स्ट्रिंग एक और header file इंक्लूड करी है मैंने और यहाँ पर नेम स्पेस का concept यूज किया है और यहाँ पर देख सकते हैं इंडिया के कुछ cities और कुछ गाओं के नाम मैंने लिखे हैं अब यह हमारी city है और इसके आसपास के कुछ गाओं है साकेत नगर है अब यह मुहले का नाम है निउकालोगी प्रबाती जो यह गाओं है तो इस सब लिखे हुए हैं और यहाँ से अब इसको हम compile करवाते हैं त देखें यहाँ पर हमें क्या print करवाना है यह 0 को print करवाना है इंडिया 0 तो इंडिया तो variable का नाम हो गया और 0 उसका हमको 0 वाला value प्रेंट करवाना है तो array में by default जो indexing होती है वो 0 से start होती है तो मैंने 0 लिखा तो दिवर यह प्रेंट हो अगर 1 लिखता हूँ यहाँ पर प्रेंट होगा इपर पाती तो देखिए यहाँ पर गए पहले इसको close कर देते हैं यह पहले से बना हुआ है यह पहले run करवा चुके हैं हम इसको close कर देते हैं और यह बिल्ट पर जाके फिर compile पर क्लिक किया जैसे compile पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे कि यह जो है program हमार इसको close कर देते हैं यह close कर दिया हमने और close करने के बाद यहाँ से बिल्ट पर जाके compile करवा के देन इसको run यहाँ से करवा देंगे हम तो जैसे ही हम इसको run करवाएंगे तो देखेंगे कि अब यहाँ पर लिखा है मैंने 3 तो 0 हो गया 1 हो गया 2 हो गया 3 3 पर new colony दिया हुए इसको पन्होंसो कर देखेंगे हम थाहाँ नगया दार को